Thyroid hormones and fertility. Thyroid hormone एक ऐसी चीज़ है जिसका कि Fertility पे, कंसीव करने पे और उस कंसीव किए हुए बच्चे को कैरी करने के लिए दोनों पे उसका काफ़ी प्रभाव है। अब हम आते हैं थायराइड हार्मोन के बारे में, TSH। अगर TSH level आपका बढ़ा है, मीन्स एक normal lab usually cut off पाँच पे देता है, अगर पाँच से आपका ज़्यादा है TSH तो भी प्रॉब्लमेटिक है। वो तो नॉर्मल सबके लिए प्रॉब्लमेटिक है, पर आपके लिए जब हम Fertility प्लान कर रहे हैं तब हमारे TSH का कट ऑफ दो होता है। अगर दो से, मतलब एक से दो होना चाहिए, अगर दो से ऊपर है तो प्रॉब्लमेटिक है, अगर एक से कम है तो भी प्रॉब्लमेटिक है। उस केस में एक पेशेंट को एंडोक्रिनोलॉजिस्ट का ओपिनियन बहुत ही ज़रूरी होता है एंड हम पेशेंट को एंडोक्रिनोलॉजिस्ट का ओपिनियन ले करके उसके बाद हम Fertility की साइकिल करते हैं। बहुत बार ऐसा होता है कि एम्ब्रियो ट्रांसफ़र करते वक्त बिल्कुल ही नॉर्मल आता है TSH level, पर जब आपके एम्ब्रियोज अंदर हमने डाल दिए, आपके इम्प्लांटेशन जैसे हो गया, TSH का लेवल इतना बढ़ जाता है जो पेशेंट को समझ में ही नहीं आता है कि इतना क्यों बढ़ गया है। बट ये नॉर्मल है, ये नॉर्मल है, इसलिए आपको अपने डॉक्टर के पास विजिट करना पड़ सकता है। डॉक्टर आपका बार बार TSH का टेस्ट करा सकता है। अगर TSH बहुत बढ़ जाता है तो मिसकैरेज के चांसेस भी होते हैं इस तरह की प्रेगनेंसी में, या बच्चे में एनॉमली होने के चांसेस हाई होते हैं। जब TSH बहुत हाई होता है, जैसे किसी का TSH 60 है, 100 है, ये सब भी बहुत प्रॉब्लमेटिक होता है। इसलिए TSH एक बहुत इंपॉर्टेंट हार्मोन है जिसका कि हम बेसिक टेस्ट करते हैं जब भी हम किसी पेशेंट को Fertility के लिए लेते हैं। बोलने का मतलब Fertility की ट्रीटमेंट करते हैं, चाहे वो IVF करें या ना करें, लेकिन TSH एक इंपॉर्टेंट हार्मोन है, इसको हम कंट्रोल ज़रूर करते हैं। एक एंडोक्रिनोलॉजिस्ट की भी ओपिनियन लेते हैं, थायराइड ग्लैंड की पूरी इवैल्यूएशन करते हैं, वो सब ज़रूरी है। इसीलिए बहुत ज़रूरी है कि आप अपनी सेहत का ध्यान रखें, अपने थायराइड हार्मोन्स का ध्यान रखें। उस दवा खाने से कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर वो दवा खा करके आपके लेवल्स नॉर्मल होते हैं तो इसमें कोई घबराने की बात नहीं है। वो आपको कोई ड्रग पे डिपेंडेंसी नहीं देगी, वो तो आपके लिए ज़रूरी है, because ये उस तरह की चीज़ है कि इतने हार्मोन्स आपके बॉडी में डेफिशिएंट हैं जो आप ऊपर से ले रहे हो, या अगर आपके आपको थायरोटॉक्सिकोसिस है, मीन्स TSH levels आपके बहुत कम है, उस केस में आपको उसको कट करने के लिए दिया जाता है मेडिसिन। तो आप प्लीज़ अपनी दवाइयाँ खाएं, अपना ध्यान रखें, जिससे कि आप जल्दी से जल्दी मातृत्व का सुख भोग सकें। और हमारी यही कामना है आपसे। हम रखें आपका ख्याल।